मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूं इस सुबह के समय के लिए। सर्वशक्तिमान परमेश्वर के चरणों में आने का प्रभु ने जो मौका दिया है। आइए आज के वचन मनन के लिए नीतिवचन चौबीस का सात से नौ हम पढ़ें। बुद्धि इतने ऊंचे पर है कि मूढ़ उसे पा नहीं सकता, वो सभा में अपना मुंह खोल नहीं सकता। जो सोच विचार के बुराई करता है उसको लोग दुष्ट कहते हैं। मूर्खता का विचार भी पाप है और ठट्ठा करने वालों से वाले से मनुष्य घृणा करते हैं। जब हम दुनिया को देखते हैं, दुनिया का मापदंड एक विश्वासी के सोच से बिल्कुल अलग है। अगर कोई पढ़ा लिखा नहीं है, धन दौलत इकट्ठे नहीं कर पाता, तो दुनिया उसे मूर्ख कहती है। बिल्कुल उलट, अगर एक अच्छा पढ़ा लिखा हो, धन दौलत इकट्ठा करता है, संसार में अच्छा जीवन बिता लेता है, तो लोग बोलती है, संसार कहती है ये समझदार है। लेकिन प्रभु के साथ ऐसा नहीं है। परमेश्वर का वचन कहता है, मूर्ख ने अपने हृदय में कहा कि परमेश्वर है ही नहीं। वो दुष्ट हैं, उन्होंने दुष्टता के काम किए, भलाई करने वाला कोई है नहीं। इसका मतलब जब एक व्यक्ति अपने आप को अपने जीवन का खुद स्वामी मानता है और ये वो बात को ध्यान नहीं देता कि उसका एक सृष्टिकर्ता है और अपने पाप भरे मार्ग में चलता है, अपने सृष्टिकर्ता की नजर में वो मूर्ख गिना जाता है। बेशक वो पढ़ा लिखा है, धन दौलत है, तंदुरुस्ती है, मूर्ख होने के नाते वो अनंत नाश की ओर जा रहा है, जिधर उसका प्राण और आत्मा को वो बर्बाद करता है। उसे मालूम है कि एक सृष्टिकर्ता है जिसके सामने उसके उसे जीवन का हिसाब देना है, लेकिन उस बात को वो स्वीकार ना करते हुए वो अपने दुष्टता भरे मार्ग में चलते हुए अपने हृदय की तमन्नाओं को पूरा करना चाहता है। वो दुनिया के पाप में मार्गों में खुश होता है, प्रसन्न होता है। ऐसे व्यक्ति के लिए परमेश्वर का ज्ञान पाना बहुत मुश्किल है, बहुत ऊंचे में है। परमेश्वर खुद ही उसके हृदय को नहीं खोलेगा ताकि वो परमेश्वर के ज्ञान को पाए। और एक व्यक्ति परमेश्वर का ज्ञान खुद पा ही नहीं सकता क्योंकि उसका हृदय संसार की चीजों में पड़ा हुआ है। एक मूर्ख सोचता है कि वो खुद जी सकता है, वो अपने ज्ञान से चीजें पा सकता है, लेकिन जो कुछ वो पाता है वो थोड़ी देर के लिए है और आखिरी में दुनिया की सारी आकर्षित चीजें, उन सबको जिसके पीछे वो भागता था, वो सबको छोड़कर जाना है। दुख के साथ जाता है क्योंकि इतनी मेहनत की और कुछ लेकर नहीं जा पाएगा। उसे पछतावा होता है क्योंकि उन्हें उसने दुष्टता के काम किए। वो इस बात से कांपता है कि उसे अपने जीवन का हिसाब पवित्र परमेश्वर के सामने देना है। एक मूर्ख सभा के सामने अपना मुंह नहीं खोलेगा।
क्योंकि फाटक में जो इकट्ठे होते हैं वो अपना ज्ञान जब बांटते हैं, मूर्ख उनसे दूर रहता है, क्योंकि उसके हृदय में दुष्टता ही है। उसे मूर्ख क्यों कहा गया? लोग उसका ठट्ठा क्यों करते हैं? क्योंकि उसके सोच विचार ही बुरे हैं। परमेश्वर का वचन साफ साफ कहता है कि एक मूर्ख की सोच विचार ही पाप है। एक मूर्ख शायद बड़े बड़े पाप नहीं करेगा, लेकिन उसके सोच ही परमेश्वर की नजर में बुरे हैं। ध्यान रखें, सृष्टिकर्ता परमेश्वर ने हमें एक खूबसूरत जीवन दिया है। हम एक एक के जीवन को प्रभु ध्यान देता है। प्रभु हमारे विचारों को जांचता है। इधर हम वचन में देखते हैं, ठट्ठा करने वाले ऐसे मनुष्य से घृणा करते हैं। सो अगर संसार की नजर में ही एक मूर्ख घृणित है तो परमेश्वर की नजर में वो कैसा है? परमेश्वर के संतान के तौर पर आइए हम अपने जीवनों को जांचें। क्या मैं परमेश्वर के नजर में घृणित हूं? क्या स्वर्ग की नजर में मैं मूर्ख हूं, जो अपने पिता के लज्जा के कारण है, जो परमेश्वर के मार्ग को त्यागता है और पाप में अपना जीवन बिताता है? उसे प्रभु मूर्ख समझता है। आइए हमें प्रभु वो ज्ञान दे ताकि हम प्रभु के ज्ञान को पाएं। हमारी नजरों को प्रभु खोले ताकि प्रभु के ज्ञान की खोज में हम लगे रहें, ताकि हमारे द्वारा प्रभु की महिमा हो सके। आइए हम प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान प्रभु, हम आपका धन्यवाद देते हैं इस सुबह के समय के लिए। प्रभु आपके वचन के लिए धन्यवाद जिसके द्वारा आप हमसे बात कर रहे हैं। बाप, दुनिया कैसे देखती है वैसे नहीं, वरन आपकी नजरों में प्रभु मूर्ख ठहरने का मौका ना हो। आपका स्वर्गीय ज्ञान पाकर ये जीवन आपकी इच्छा के अनुसार चलने के लिए हमें आप ज्ञान दें। हमारी इच्छाओं के लिए नहीं, वरन आपकी महिमा के लिए हम जी सकें। सब महिमा आप ही को देते प्रभु, यीशु मसीह के मधुर नाम से हम मांगते हैं, आमीन। प्रभु हम सबको बहुत आयत में आशीष दे। हमारा प्रभु अति शीघ्र आ रहा है। मारानाथा।